करनाल के हासी रोड स्थित विने गैस एजनसी के सेल्समैन पर अग्यात मोटरसाइकल सवार लुटेरो द्वारा जान लेवा हमला कर नगदी लूटने का मामला प्रकाश में आया है गैस एजनसी के मालिक विने ने जानकारी देते हुए बताया कि गैस एजनसी पर कार्यरत गोगडी पूर निवासी सेल्समैन को अग्यात हमला वरो द्वारा मार्पिट कर नगदी लूट ली गई है जिसकी सूचना पुलिस को दे दी गई है पुलिस ने मोके पर पहुँचकर आवश्य कारेवाही करते हुए आरोपियो की तालाज शुरू कर दी है उन्होंने बताया कि गैस एजनसी में वह गैस एजनसी के आगे भी सिसी टीवी कैमरे लगे हुए थे जिन में आरोपियो की तस्वीर मिल गई है गैस एजनसी पर कारेवत एक और अन्य करमचारी ने बताया कि वह गैस एजनसी के सामने बैठी हुए थे कि अग्यात हमलावरों ने अचानक उन पर हमला कर दिया जिससे गैस एजनसी के करमचारी को गंभीर चोटे आई है जिनको इलाज के लिए निजी अस्पताल में भरती करवाया गया है गोरतलब है कि लोकडाउन के समय भी मोटरसाइकल पर सवार लुटे रे इस तरह की वार्दात करने का होसला रखते हैं जो बेहत ही घंभीर बात है फिलाल पुलिस द्वारा आरोपयों की तालाश जारी है और आसपास के CCTV कैमरे खंगाले जा रही है देखे एक रिपोर्ट करम चारी कहां के रहने वाले हैं तब से कान कर रहे हैं गोगडिपूर का रहने वाले हैं जी दो साल से मेरे पर लोगड़े कान कर रहा है कैश का मेरे को अभी एक्च्वल नहीं पता लगा कि 40 और 50 जार पे के बीच में कैश था की पोलिस की पूरे टीम में लगी हैं दोनों वी लगे हुए एक बज के 25 मिनट में वह आया है वह काफी दिर बैठा रहा बैठने के बाद जो है हम लोग जब चले गए वो अकेला देख करके फिर उसको डंटे मारके और कैसूस का साड़ा लेके चला गया तो उसमें अकेले थे वो करम से प्रेम है यहां पर स्लेंडर की डिलिवरी देने के लिए बैठा था कुछ दो यूवक आए उस पर दंडों से हमला करके कैस वगयरा लूट के उसको ले गए और जिसको पुलिस आने के बाद उसको होस्पिटल में एड़मिट करवा दिया गया कि उसकी वेरिफिकेशन अभी अब ऑफिस में करवा रहे हैं और भागे लुटेरे जो है वो बाइक पे थे दो व्यक्ती दे जो बाग चुके पुलिस की टीम आगी थी मौके पे पे आगी थी ऐसी ही लेटेस को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइव, शेर और सब्सक्राइब करें थे जेड़ने वारी KBD Banquets Enterprise